tuni Chidiya अपने घर में बैठी हुई सोच रही थी कि अगर मैं कोई काम नहीं करूँगी तो मेरे बच्चे भूखे मर जाएंगे। मुझे कुछ न कुछ और पक्षियों के जैसा काम करना पड़ेगा। फिर वह tuni Chidiya के दिमाग में एक आइडिया आता है। वह सोचती है कि क्यों न मैं जंगल में फलों का ठेला लगा लूं और फल बेचा करूं और फल के बदले पक्षियों से कुछ दाना ले लिया करूंगी। अब दूसरे दिन tuni Chidiya जंगल में एक फलों का ठेला लगा लेती है और वह ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगाती है कि फल ले लो, मीठे मीठे फल ले लो, ताज़े ताज़े फल ले लो। फिर वहाँ पर कुछ देर में कालू कौवा आ जाता है और कालू कौवा tuni Chidiya से कहता है कि टूनी बहन, मेरा काम तुमने चालू कर लिया है। तो tuni Chidiya कहती है, कालू भैया, बच्चे पालने के लिए कुछ न कुछ तो करना पड़ेगा। तो कालू कौवा कहता है, ठीक है टूनी बहन, ये बहुत अच्छा तुमने काम किया है। फिर कालू कौवा कहता है कि ये फलों के बदले हमें तुम्हें क्या देना पड़ेगा? तो tuni Chidiya कहती है कि फलों के बदले में मुझे कुछ दाना देना पड़ेगा। फिर कालू कौवा कहता है कि अच्छा टूनी बहन, मैं चलता हूँ, शाम होने वाली है और मैं जंगल के सारे ही पक्षियों को बता दूंगा कि तुमने फलों की दुकान खोली है। फिर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है। अब दो दिन बीत जाते हैं, tuni Chidiya के पास कोई ग्राहक नहीं आता है और फिर कुछ देर के बाद उसके बच्चे आ जाते हैं। tuni Chidiya के दो बच्चे होते हैं। वह tuni Chidiya से कहते हैं कि माँ, हमें भूख लगी है, हमें कुछ खाना दे दो। tuni Chidiya कहती है कि हाँ बच्चों, चलो घर में तुम्हारे लिए खाना रखा है, मैं तुम्हें खाना दे देती हूँ। फिर वह तीनों अपने घर में चले जाते हैं। वो tuni Chidiya के पास कुछ दाने रखे हुए रहते हैं। वह अपने दोनों बच्चों को दाने दे देती है। वे बच्चे दाने खाने लग जाते हैं और tuni Chidiya अपने मन में सोचती है कि मेरे पास दाने तो बहुत कम हैं, अगर मैंने दाना खाया तो मेरे बच्चे भूखे मर जाएंगे। फिर वह अपने बच्चों से कहती है कि बेटा मेरा पेट भरा हुआ है, तुम भोजन कर लो। वह बच्चे भोजन कर लेते हैं। फिर tuni Chidiya अपनी दुकान पर आकर बैठ जाती है और कुछ देर के बाद वहाँ पर लाडो Chidiya आ जाती है। tuni Chidiya कहती है कि लाडो बहन, क्या बात है, तुम बहुत दिनों में आई हो। तो वह लाडो Chidiya कहती है कि कल जंगल में कालू कौवा मुझे मिला था, उसने बताया है कि tuni Chidiya ने एक फलों की दुकान खोल ली है। तो tuni Chidiya कहती है कि हाँ लाडो बहन, बच्चे पालने के लिए कुछ न कुछ तो करना पड़ेगा। लाडो Chidiya कहती है कि फल तुमने कैसे दिए हैं? तो वह tuni Chidiya कहती है कि फल के बदले मैं दाना लेती हूँ। तो लाडो Chidiya कहती है कि मुझे भी कुछ फल दे दो। वह लाडो Chidiya वो tuni Chidiya से फल लेकर चली जाती है। अब tuni Chidiya की फलों की दुकान चलने लग जाती है, वहाँ पर ग्राहक भी आने लग जाते हैं। अब यही नज़ारा एक पेड़ पर बैठा हुआ बाज देख रहा था। वह बाज अपने आप में कहता है कि यह टूनी ने फलों की दुकान लगा के बहुत ही अच्छा करा है, मेरा इसमें बहुत ही फ़ायदा है। फिर वह दूसरे दिन वह बाज भी एक ठेला फलों का लगा लेता है और वह ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगाता है कि आ जाओ, ताज़े मीठे फल ले लो, फ्री में, इसका कोई भी आपको दाना या पैसा नहीं देना है। अब वह सारे पक्षी उधर बाज की तरफ चल देते हैं और सारे पक्षी कहते हैं कि ये tuni Chidiya का धंधा तो चौपट हो गया, अब ये tuni Chidiya के फल कौन खरीदेगा, वही फल हमें मुफ्त में फ्री में ये बाज दे रहा है। तो चलो चलो भाई, हम सब बाज के पास चलते हैं, हम उससे फ्री में फल ले लेते हैं। फिर सभी पक्षी बाज के पास चले जाते हैं। अब कुछ ही देर में tuni Chidiya के पास कालू कौवा आ जाता है। वह tuni Chidiya कालू कौवे से कहती है कि कालू भैया, मुझे कुछ दाल में काला लग रहा है। तो कालू कौवा कहता है, हाँ टूनी बहन, मुझे भी इस बात पर यकीन नहीं है, मुझे इस बात पर शक हो रहा है, मुझे इस बात की निगरानी करना पड़ेगी। अब बाज के सारे फल ख़त्म हो जाते हैं और फिर वह बाज वहाँ से अपने घर की तरफ चला जाता है। बाज के पीछे पीछे कालू कौवा भी चल देता है। अब बाज अपने आप में बातें करते रहता है कि आज तो मेरे झांसे में सारे ही पक्षी फंस गए हैं, अब मुझे भरपेट खाना खाने को मिलेगा। मैं अपने सारे ही रिश्तेदारों को खबर कर देता हूँ कि वह भी आ जाएंगे और दावत उड़ा लेंगे। जैसे ही ये कालू कौवा उस बात की बात सुन लेता है, वह तुरंत वापस लौट आता है और tuni Chidiya के पास आ जाता है और tuni Chidiya से कहता है कि टूनी बहन, कल मैंने बाज का पीछा किया था, वह बाज तो सारे पक्षियों को खाने की योजना बना ली है, उन्हें अपने रिश्तेदारों को भी खबर पहुंचा दी। कल सुबह उसके सारे ही रिश्तेदार आ जाएंगे, हमें कुछ न कुछ करना पड़ेगा। तो tuni Chidiya फिर उन पक्षियों से कहती है कि देखो पक्षियाँ, ये मुफ्त का फल ना लो, इसमें खतरा है, तुम खतरे में पड़ जाओगे। तो वह tuni Chidiya को पक्षी कहते हैं कि तुम जल रही हो, तुम्हारे फल नहीं बिक रहे हैं, तुम बाज से जल रही हो। और फिर वह वहाँ से पक्षी चले जाते हैं। अब दूसरे दिन बाज फिर अपनी दुकान लगा लेता है। सारे ही पक्षी उस बाज के पास जमा हो जाते हैं। उधर कालू कौवा एक जाल लेकर आ जाता है और उस जाल को बाज के ऊपर डाल देता है। अब बाज उस जाल में फंस जाता है। फिर कालू कौवा बाज से कहता है कि सच सच बचाओ, तुम्हारा क्या मकसद है? वह बाज कहता है कि मुझे पहले इस जाल से आज़ाद कर दो। कालू कौवा कहता है कि जब तक तुम सच नहीं बताओगे तुम इसी जाल के अंदर फंसे हुए रहोगे। फिर बाज सच सच कहता है कि मैंने तुम्हें सबको खाने की योजना बना ली है और कुछ ही देर में मेरे रिश्तेदार भी यहाँ आ जाएंगे। सभी पक्षी चिल्ला चोट करने लग जाते हैं। तो कालू कौवा कहता है कि अब शोर मचाने से कोई फ़ायदा नहीं है, इसके बाद के परिवार वाले अब कुछ ही देर में यहाँ पर आने ही वाले होंगे। इससे पहले कि हमें यहाँ से किधर दूर चले जाना चाहिए। वह सारे ही पक्षी वहाँ से दूर छिप जाते हैं और फिर वह बाज के सारे ही रिश्तेदार वहाँ पर आ जाते हैं और बाज से कहते हैं कि यहाँ पर तो एक भी पक्षी नहीं है। तो बाज कहता है, तुमने आने में देरी कर दी, यहाँ पर बहुत ही पक्षी थे और मुझे जाल में फंसा कर चले गए हैं। फिर वह बाज के रिश्तेदार उस बाज को जाल से आज़ाद कर देते हैं और फिर वहाँ से चले जाते हैं। tuni Chidiya और कालू कौवे की सूझबूझ से सारे ही पक्षियों की जान बच जाती है। तो दोस्तों, आपको हमारी कहानी अगर पसंद आई तो हमारे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन ऑल पर कर लेना और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर देना।